जय हिंद साथियों। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अग्निवीर जीडी 2024 में जो वैकेंसी आएगी उसके लिए आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए, क्वालिफिकेशन और आपकी आयु सीमा कितनी होनी चाहिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यही आपको पूरी जानकारी देंगे। जैसा कि आप सभी को पता है कि इस चैनल पे आपको आर्मी से रिलेटेड अपडेट दी जाती है। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके जुड़े रहें, क्योंकि यहाँ पे आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट दी जाती है और आपको हमारे Telegram और WhatsApp Channel पे भी कुछ जानकारियाँ शेयर की जाती हैं, तो आप उस चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको Telegram का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और WhatsApp Channel का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं कि जो 2024 में अग्निवीर जीडी की भर्ती आएगी, जिसके लिए आप तैयारी कर रहे हो, उसके लिए क्या आपकी एज रहेगी, क्या उसके लिए क्वालिफिकेशन चेंज होंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, यहाँ पे हम जो भी आपको जानकारी बता रहे हैं ये डायरेक्ट आपको join Indian army dot N I C dot in से उपलब्ध जो हुई है वही हम आपको रियल जानकारी बता रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, अगर आप जीडी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके दसवीं पास होना चाहिए, टेंथ, और आपके 45% अंक होने चाहिए कम से कम। और प्रत्येक सब्जेक्ट की बात करें तो प्रत्येक सब्जेक्ट में आपके 33% से ज़्यादा अंक होने चाहिए, ठीक है, तभी आप इसे अप्लाई कर पाएंगे। अगर 33% से कम है और 45% टोटल नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और बहुत सारे इंडिया में बोर्ड हैं दोस्तों जो कि ग्रेड देते हैं, तो अगर आपके ग्रेड मिनिमम ग्रेड आपके डी हैं, जैसे कि 33% से 40% प्रत्येक सब्जेक्ट में 33% मिनिमम है, तो अगर आप सी टू ग्रेड वाले हैं तभी आप इसे, जिससे कि 45% अंक हैं, तब आप इसे अप्लाई कर पाएंगे। और अगर आपके किसी भी सब्जेक्ट में ग्रेस लग गया, जैसे कि इंग्लिश में फेल है, मैथ में फेल है, तो आप इसके योग्य नहीं रहेंगे, आप अप्लाई ही नहीं कर पाएंगे। ओके, और हाँ, जिन भी अभ्यर्थी के पास ड्राइवरी लाइसेंस रहेगी उनको ड्राइवरी पोस्ट के लिए अवसर दिया जाएगा। ओके, अब दोस्तों ये हमने क्वालिफिकेशन की बात कर ली। अब हम बात करते हैं क्या आयु सीमा में कोई बदलाव है। तो हाँ दोस्तों, अब आपकी आयु सीमा साढ़े सत्रह से इक्कीस वर्ष रहेगी। इस बार आपको इस बार एज में कोई छूट नहीं है। साढ़े सत्रह से इक्कीस के बीच में अगर आप हैं तो आप इसके फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और हाँ दोस्तों, अगर आपकी हाइट और वेट की बात करें तो वो आपकी स्टेट वाइज होती है, इसलिए हम आपको इस वीडियो में नहीं बता पाएंगे, क्योंकि किसी स्टेट का हाइट कम रहता है और किसी स्टेट में ज़्यादा रहता है, तो उसकी आपकी स्टेट वाइज वीडियो आएगी, तो उसको देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए, ठीक है। अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सुझाव है, जैसे कि आप GD tradesman, GD clerk, इन सब की वीडियो पाना चाहते हैं, क्वालिफिकेशन, एज, तो कमेंट बॉक्स में आप अपना बताइए आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, आपको उपलब्ध करा दी जाएगी। ओके, तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। हम मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।